हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए तीसरे वनडे मैच के बारे में। दोस्तों, रोहित शर्मा विराट कोहली का अर्धशतक बेकार गया, ऑस्ट्रेलिया ने जीता तीसरा वनडे। दोस्तों, भारतीय टीम ने बुधवार को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीसरा और आखिरी वनडे मैच हार गया है। भारत को राजकोट के मैदान पर छियासठ रनों से हार का सामना करना पड़ा। ऑस्ट्रेलिया ने तीन सौ तिरपन रनों का लक्ष्य रख रखा। जवाब में भारतीय टीम उनचास दशमलव चार ओवर में दो सौ छियासी रन बनाकर सिमट गई। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की ओर से ग्लेन मैक्सवेल ने 10 ओवर में 40 रन देकर चार विकेट चटकाए। कप्तान रोहित शर्मा ने संतावन गेंदों में इक्यासी रनों की पारी खेली। वहीं विराट कोहली ने इकसठ गेंदों में छप्पन रन बनाए। दोस्तों, इस हार के बावजूद भारत भारत दो एक से सीरीज अपना नाम करने में कामयाब रहा। भारत ने पहले वनडे में पाँच विकेट और दूसरे वनडे में निन्यानवे रनों से जीत हासिल की थी। दोस्तों, इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया ने निर्धारित 50 ओवरों में सात विकेट खोकर तीन सौ बावन रन बनाए। सलामी बल्लेबाज ग्लेन मिशेल मार्श ने सर्वाधिक छियानवे रन की पारी खेली। वहीं डेविड वार्नर ने छप्पन रन बनाए। दोस्तों, भारत ने लक्ष्य का पीछा करने करते हुए शुरुआत अच्छा किया। रोहित और सुंदर ने पहले विकेट के लिए चौहत्तर रन जोड़े। इसके बाद विराट कोहली और रोहित शर्मा सत्तर रनों की पार्टनरशिप किया। इसके बाद भारत की नियमित अंतराल में विकेट गिरते गए और पूरी टीम दो सौ छियासी रनों पर सिमट गई। इस तरह ऑस्ट्रेलिया ने छियासठ रनों से विजय हासिल किया। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों।